करोनकार में बढ़ाये गए बस किरायों को कम करने की मांग तेज हो रही है आमचन का कहना है कि अब बसों में पूरी सवारियां जा रही है तो आमचन को बढ़े किरायों से परिशान क्यों किया जा रहा है आमचन का कहना है कि उनकी माली हालत बिगड गई है सरकार को चाहिए कि वे बसों के किरायों को तुरंत बापिस ले गौरतलब है कि आम तबका बसों के बढ़े किरायों से परिशान है आम लोगों के मताबिक करोना काल में बस किरायों बढ़ाना समझ में आता था लेकिन अब जब बसों में सवारियों पूरी बैठ रही है तो क्यों सरकार बढ़े बस किरायों को बापिस नहीं ले रही है। आम जन ने सरकार से आग रह किया कि गरीब की स्थिति को देखते हुए तुरंत बसों के किरायों में कमी की जाए। लोगों ने बताये की करुणा काल में बढ़े बस किरायों को सरकार अब बापिस ले क्योंकि बसों में पूरी सवारियों सफर कर रही हैं। उन्होंने कहा कि बढ़े बस किरायों से उन्हें परशानियों से दोचार होना पड़ रहा है ग्रीब जंद के बारे में सोच कर सिरकार फैसला करे ताकि आम जन को राहत मिल सके कराय की बात है निश्चित रूप से ये कम होना चाहिए था अभी दी स्वारियां कम है तो कोई न कोई कान तो रहा है होगा उस आधार पर इन्होंने ज्यादा कराया बढ़ा दिया लेकिन जब अब जब कि स्वारियां पूरी हैं जब कि स्टेंडिंग में जा रही है तो निश्चित रूप से कराया कम होना चाहिए था लेकिन ना तो आप वह सुविदाए हैं कि आपको सिटिंग कपैस्टी पूरी थी देगन हो यह रहा कि सेटिंग के स्टेंडिंग में जा रहे हैं क्राया बिव ज्यादा दे रहे हैं जहां भी हम जाते हैं हमार को काफी बसों से दिकेत आती रहती है उसमें बहुत क्राया बढ़ा गया है जो कि लॉक्डाउन के अंत्रगत हम चाहते हैं कि यह प्यार टीवी के लिए सोलन से अमरपृत सेंग की रिपोर्ट